हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the secret of investing में। दोस्तों, मार्केट में आप लोग ने देखा है कि कोई ना कोई स्मॉल कैप कंपनी ऐसा परफॉर्म करती है जो हम लोगों को विश्वास नहीं होता कि इस तरीके से ये return प्रोवाइड करा के दिखा सकती है। आज इस वीडियो में एक ऐसे स्टॉक के बारे में ही डिस्कशन करेंगे जिसने बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट रिजल्ट दिखा के दिखाए हैं, बहुत ही ज़्यादा हैवी return हम लोगों को एक साल प्रोवाइड कराए हैं। बात करेंगे उसी स्टॉक की, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है आपके लिए ये वीडियो। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, जानते हैं कौन सा है वो स्टॉक। तो यहाँ पे बात होने वाली है aditya vision की। पहला lower circuit आपको काफ़ी दिनों बाद इस स्टॉक में लास्ट फ्राइडे को लगता हुआ दिखाई दिया। बहुत ही ज़्यादा हैवी return ऑलरेडी इस स्टॉक ने बना के दिखा दिए हैं। चौदह सौ पंद्रह रुपये के आसपास आपको ये ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। लास्ट क्लोजिंग की बात करें अगर हम तो अगर हम लोग एक वीक के return की बात करें तो पंद्रह परसेंट के रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम लोग बात करें एक महीने के return की तो एक सौ तैंतीस परसेंट के return इसने एक महीने में ही प्रोवाइड करा के दिखा दिए हैं। अगर हम लोग बात करें एक साल के return की तो आप लोग देखेंगे कि पाँच हज़ार छः सौ उनतीस परसेंट के return इस स्टॉक ने प्रोवाइड करा दिए हैं। मतलब कि आपके पैसे को छप्पन गुने से भी ज़्यादा केवल और केवल एक साल में ही बना दिया है। अगर आप लोग एक लाख इन्वेस्ट किए होते इस स्टॉक में तो वो आपके एक ही साल में छप्पन लाख से भी ज़्यादा हो चुके होते। और बहुत ही ज़्यादा हाई return के चलते अगर आप लोग देखेंगे कि इसके मैक्स return अभी तक किस तरीके के रहे हैं तो लगभग 2016 से इस कंपनी ने 9000% के return ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए हैं। तो मतलब कंपनी रुकने का नाम नहीं ले रही है, लगातार आपको ग्रो करती हुई दिखाई दे रही है। और जो इस साल की तेज़ी इस स्टॉक में देखने को मिली है वो तो हम लोग बोल सकते हैं कि एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा शानदार आप लोग बोल सकते हैं। अगर स्मॉल कैप कंपनी है, एक हज़ार सात सौ पिचासी करोड़ के आसपास का मार्केट कैप आपको देखने को मिल गया है इस कंपनी का। बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को छोटी कंपनी, हम लोग माइक्रो कैप कंपनी की बात कर रहे हैं, लेकिन इस तेज़ी के चलते आप लोग ने देखा कि क्या हैवी जंप इसके मार्केट कैप में आपको देखने को मिला है। अगर हम लोग बात करें डेप्थ की, कंपनी के ऊपर चौरासी करोड़ के आसपास का डेप्थ देखने को मिलेगा। अगर बात करें कि कंपनी किस तरीके से फंड का यूटिलाइजेशन कर रही है तो आर ओ सी ई देखिए आप लोग 38.4% की आपको देखने को मिलेगी और return ऑन इक्विटी देख सकते हैं 51.3% की इस स्टॉक की देखने को मिल जाती है। कंपनी जो मेन बिजनेस है जो कंपनी का वो है इलेक्ट्रॉनिक्स, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स बनाती है, होम अप्लायंसेस बनाती है, मेन कैमरा और मोबाइल फ़ोन्स में इस इलेक्ट्रॉनिक का काम देखती है, हम लोग बोल सकते हैं ये चीज़। कंपनी का बिजनेस तो हम लोग बोल सकते हैं कि बहुत ही शानदार है, आने वाले टाइम में ग्रो हो सकता है, लेकिन जिस तरीके से हम लोगों को इसके स्टॉक में बहुत ही हाई return देखने को मिले हैं, ऐसा बिल्कुल भी stock market में हम लोग बोल सकते हैं एक्सेप्ट नहीं किया जाता है कि एक कंपनी एक ही साल में इतने ज़्यादा return प्रोवाइड करा के दिखा दे। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप लोग ग्रोथ की बात करें तो काफ़ी सालों से नेट प्रॉफिट आप लोग देखेंगे कि मेंटेन करके रखा हुआ था, कंसिस्टेंसी एक करोड़ का प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके आती थी, लेकिन 2016 के बाद आप लोग देख सकते हैं 2017 में कंपनी का प्रॉफिट 2 करोड़ के आसपास पहुंच गया, 2018 में कंपनी का प्रॉफिट 3 करोड़ के आसपास हो गया, फिर 2020 में 14 करोड़ और 2021 में 25 करोड़ के आसपास। मतलब कि पाँच सालों में ही कंपनी ने 1 करोड़ से 25 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट करने लगी है। मतलब अपने प्रॉफिट में 25 टाइम्स जंप देखने को मिल गई है। इसी वजह से कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं आप लोग पिछले पाँच सालों से 84% के सीएजीआर से ग्रो होती हुई नजर आई है। पिछले तीन सालों से 107% के सीएजीआर से कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ता हुआ नजर आया है। अगर हम लोग बात करें पिछले तीन साल से स्टॉक की तो एक सौ इक्यासी परसेंट के return एवरी ईयर इस उसने प्रोवाइड करा है, जिसका मेन कारण इस साल के ही return है कि 6670% के return इस स्टॉक ने एक ही साल में हम लोगों को दिखा दिए हैं। अगर हम लोग देखें return ऑन इक्विटी तो आप लोग देखेंगे कि पहले पाँच साल में ज़्यादा कुछ अच्छी return ऑन इक्विटी देखने को नहीं मिलेगी कंपेरेटिवली जो इस साल की आपको इसकी return ऑन इक्विटी देखने को मिल रही है। 36% की थी पिछले पाँच सालों से, लेकिन आप लोग देखेंगे ट्रेडिंग ट्वेल्व मंथ में इक्यावन परसेंट की return ऑन इक्विटी देखने को मिलेगी। बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंपनी ने return प्रोवाइड कराए हैं। लेकिन अगर आप लोग देखें कि ऐसी कंपनियां अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा हाई प्राइस में खरीद लेंगे, मतलब कि आप लोग return के चक्कर में अगर इसको 1200 या 1400 के प्राइस पे खरीद लिया है तो चांसेस हैं कि जब इसमें बहुत ही ज़्यादा lower circuit लगेंगे, जैसे कि आप लोग ने देखा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक lower circuit इस स्टॉक में लगता हुआ तैयार हो चुका है। अब ये स्टॉक कब तक lower circuit लगाएगा किसी को कुछ पता नहीं होता है और ऐसे टाइम पे आप लोग फंस जाएंगे, ना ही इस ट्रेड को एग्जिट कर पाएंगे। तो हमेशा ऐसे स्टॉक से आप लोगों को दूर रहना चाहिए या फिर आप लोगों को ऐसे स्टॉक्स चुनने चाहिए जिनमें सेफ इन्वेस्टमेंट करी जाए, क्योंकि आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे ज़्यादा एनालिस्ट भी इन सब स्टॉक्स के ऊपर राय नहीं देते हैं। वो भी जानते हैं कि इन स्टॉक्स में बहुत ही ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व होता है, आने वाले टाइम में ये किस तरीके का परफॉर्म करेंगे किसी को नहीं पता होता। स्मॉल, स्मॉल कैप और माइक्रो कैप कंपनियां होती हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इनसाइडर ट्रेडिंग इन स्टॉक्स में होती रहती है। तो आप लोगों को क्वालिटी स्टॉक्स, क्वालिटी बिजनेस चुनना है जिनमें लंबे समय में आपको बढ़िया return प्रोवाइड करके मिलेंगे ही मिलेंगे। तो इसलिए आप लोग इन स्टॉक से दूर रहें। अगर आप लोगों के पास मिल गया हो ये स्टॉक ऑलरेडी हो तो ज़रूर आप लोग इंतजार कर सकते हैं थोड़े समय का कि शायद अच्छा return प्रोवाइड करा के दिखाई दे, बढ़िया कंपनी परफॉर्म करती हुई नजर आए आने वाले सालों में भी। लेकिन वैसे आप लोग अगर नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ऐसे स्टॉक से दूर रहें, केवल return देख के ही इन्वेस्टमेंट ना करें। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में कुछ ऐसे स्टॉक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।